Welcome back student. आज का हमारा टॉपिक रहेगा तकनीकी युग में हिंदी भाषा। तकनीकी युग में हिंदी भाषा का महत्व और उसकी प्रासंगिकता के बारे में हम जानेंगे आज के वीडियो में बेटे। जैसा कि आप सभी जानते हैं, आजकल हर जगह टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल हो रहा है और ऐसे में हमारी हिंदी भाषा कहाँ पर स्टैंड करती है, भाषा का क्या महत्व है हमारी हिंदी भाषा का इस टेक्निकल एरा में और इसकी क्या प्रासंगिकता है, मतलब ये कितनी प्रासंगिक है, कितनी रेलिवेंट है, ये सब हम आज के वीडियो में जानेंगे बेटे। तो जैसे जैसे तकनीकी का महत्व बढ़ता जा रहा है, जैसे जैसे तकनीकी का इस्तेमाल बढ़ता जा रहा है, वैसे वैसे हिंदी का महत्व, हिंदी भाषा का महत्व और उसकी प्रासंगिकता लगातार बढ़ती चली जा रही है। यानी कि तकनीकी युग में हिंदी का महत्व लगातार बढ़ रहा है। इंटरनेट, स्मार्टफोन, कंप्यूटर जैसे जितने भी उपकरण आप लोग इस्तेमाल करते हैं, इन सब में जैसे जैसे हम सबकी पहुँच बढ़ रही है, जैसे जैसे इनका इस्तेमाल बढ़ रहा है, वैसे वैसे हिंदी भाषा का इस्तेमाल डिजिटल माध्यम में भी काफ़ी ज़्यादा होने लगा है। अगर बेटा आप याद करें, आपसे पाँच साल छः साल पहले तक भी हम लोग एक तरह से इंग्लिश में लिखा करते थे, रोमन में लिखते थे हिंदी को भी, लेकिन अब हिंदी टाइप करना बहुत ईजी हो गया है क्योंकि नई टेक्नोलॉजी आ चुकी है। उसकी वजह से मैंने आपको पीछे एक वीडियो में भी यूनिकोड के बारे में भी बताया था। तो इन सब चीज़ों की वजह से अब हिंदी भाषा का इस्तेमाल इन डिजिटल मीडियाज में भी, डिजिटल मीडियम जो है इनमें भी काफ़ी ज़्यादा होने लगे। तो इस युग में हिंदी भाषा के महत्व को समझने के लिए कुछ बिंदुओं पर विचार किया जा सकता है। आपको केवल ये कहने से नहीं हो जाएगा बेटे कि हिंदी का महत्व बढ़ गया है, हिंदी का महत्व बढ़ा हुआ है, ये साबित करने के लिए कुछ पॉइंट रखने पड़ेंगे, वो मैंने आपके लिए लिए हैं यहाँ पर। इंटरनेट पर हिंदी का प्रसार। इंटरनेट पर हिंदी सामग्री की उपलब्धता में तेजी से वृद्धि हो रही है। Hindi websites, blogs, social media platforms ने हिंदी भाषी उपयोगकर्ताओं के लिए एक नया मंच प्रदान किया है। जैसे कि अभी मैं आपको बता रही थी कुछ देर पहले कि हिंदी में हम लोग नहीं लिखा करते थे, हम लोग रोमन में फॉन्ट में टाइप किया करते थे अपनी हिंदी बात की बातों को भी। तो धीरे धीरे करके अब हिंदी की वेबसाइट हमें मिलने लगी हैं, हिंदी में हम अब ईमेल भी कर पा रहे हैं, ब्लॉग्स लिख पा रहे हैं, सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर भी हम हिंदी में देवनागरी में लिख पा रहे हैं। तो ये इस वजह से पॉसिबल हुआ है क्योंकि टेक्नोलॉजी के साथ साथ हिंदी जो है, हिंदी की सामग्री भी काफी ज्यादा बढ़ती चली जा रही है। तो मोबाइल ऐप्स और सॉफ्टवेयर की बात करें तो आजकल बहुत सारे मोबाइल ऐप ऐसे आ गए हैं, बहुत सारे सॉफ्टवेयर आ गए हैं जो हिंदी में अवेलेबल हैं अब, जिनसे कि हिंदी भाषी लोग अपनी भाषा में इन सुविधाओं का लाभ उठा सकते हैं।
इन सुविधाओं को, ये सुविधाएँ उन लोगों के लिए महत्वपूर्ण है जो अंग्रेज़ी भाषा में सहज नहीं है। ऐसे बहुत से लोग हैं भारत में जो कि इंग्लिश नहीं जानते हैं या फिर इंग्लिश में कंफर्टेबल नहीं है, उनके लिए ये हिंदी भाषा की जो एक तरह से जो सुविधा हो गई है, ये बहुत ज़्यादा सहज बनाने वाली हो गई है। आपने देखा है जितने भी ऐप हैं उनमें हिंदी भाषा भी आप चुन सकते होते हैं। हिंदी में अनुवाद और स्थानीयकरण, बहुत सी इंटरनेशनल कंपनियाँ हैं जो कि अपने प्रोडक्ट के लिए, अपनी सर्विसेज़ के लिए हिंदी में जानकारी दे रही हैं। उनके हिंदी भाषी उपभोक्ताओं को उनकी भाषा में सेवाएँ और उत्पाद समझने में आसानी होती है। आप कोई भी सोशल मीडिया टूल देखिए, कोई भी सोशल मीडिया का ऐप देखिए, सब जगह पर आपको हिंदी देखने के लिए मिलेगी। इस वजह से अब हिंदी का इस्तेमाल करना आसान हो रहा है। तकनीकी के साथ साथ हिंदी का महत्व भी लगातार बढ़ता चला जा रहा है। आगे बात करें शिक्षा की ई लर्निंग की, तो तकनीकी युग है आजकल, इसमें ई लर्निंग की मांग भी लगातार बढ़ती चली जा रही है। ऑनलाइन एजुकेशन वगैरह का चलन बढ़ता चला जा रहा है। तो ऐसे में हिंदी के जो अवेलेबल ऑनलाइन कोर्सेज हैं, वो शैक्षिक सामग्री जो है उसने शिक्षकों के लिए, छात्रों के लिए नई दिशाएँ खोल दी हैं। वो ऑनलाइन पढ़ सकते हैं, ऑनलाइन पढ़ा सकते हैं। सोशल मीडिया और कम्युनिकेशन की बात करें तो जितने भी सोशल मीडिया के प्लेटफॉर्म्स हैं, जैसे कि फेसबुक है, व्हाट्सएप है, ट्विटर है, इन सब पर हिंदी में संवाद करना अब बहुत कॉमन हो गया है बेटे। बहुत आसानी से हम लोग बात किया करते हैं। इससे क्या होता है कि हम हिंदी भाषी लोग जो है अपनी भावनाओं को और विचारों को बड़ी आसानी से साझा कर पाते हैं। हिंदी के टाइपिंग टूल्स जो हैं, वॉइस टू टेक्स्ट सुविधाएँ वगैरह हैं, हिंदी के टाइपिंग टूल आ गए हैं हमारे पास। मंगल फॉन्ट वगैरह की बात करें तो साथ में वॉइस टू टेक्स्ट हम बोलते हैं तो टाइपिंग हो जाती है। ऐसी फैसिलिटीज की वजह से भी हिंदी लेखन को बहुत ज़्यादा सरल हो गया है और बहुत ज़्यादा सुलभ हो गया, सभी को आसानी से अवेलेबल है। लोग अब आसानी से अपने विचारों को हिंदी में लिख पाते हैं क्योंकि हिंदी टाइपिंग के टूल बहुत अच्छे आ गए हैं और साथ में वॉइस टाइपिंग भी आ गई है बहुत ज़्यादा अच्छी क्वालिटी की। अब विज्ञान और तकनीकी में भाषा का क्या योगदान है हिंदी भाषा का, वो हम जाने तो हिंदी भाषा के माध्यम से विज्ञान और तकनीकी ज्ञान का प्रसार करना आसान हो गया है। इससे हिंदी भाषी जो छात्र हैं और जो शोध करता है उनको काफी ज्यादा फायदा मिल रहा है। आगे बात करें तो तकनीकी युग में हिंदी भाषा की ये प्रगति न केवल हिंदी भाषी समुदाय के लिए महत्वपूर्ण है, बल्कि भारतीय संस्कृति और धरोहर को संरक्षित करने का एक महत्वपूर्ण माध्यम भी है। ये केवल हम हिंदी भाषी लोगों के लिए एक महत्वपूर्ण बात नहीं है, बल्कि हमारी संस्कृति को, हमारी धरोहर को।
संरक्षित करना भी इसकी वजह से आसान हो गया है, क्योंकि हम हिंदी में टाइपिंग कर सकते हैं, हिंदी में हम लोग कहीं भी लिख सकते हैं। अब ये था हमारा वीडियो तकनीकी युग में हिंदी भाषा का महत्व और उसकी प्रासंगिकता पर। आपने इस वीडियो में जाना कि हिंदी भाषा का तकनीकी युग में क्या महत्व है और ये कितनी प्रासंगिक है। तो यही हमारा यहीं तक का वीडियो था बेटे। चैनल आपने सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो बहुत जल्दी से कर लीजिए। Have a great day ahead. जय हिंद, जय भारत।